हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Rising Ghorawal पर। मैं हूं आपका फ्रेंड परमेश्वर सिंह और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक पाइथन प्रोग्राम जिसमें हम एक लिस्ट क्रिएट करेंगे और उस लिस्ट में स्टोर करेंगे ए से जेड तक के सभी लेटर्स को, और जिसमें फर्स्ट लेटर की केवल सिंगल कॉपी होगी और सेकेंड लेटर की टू कॉपीज़ होंगी और थर्ड लेटर की थ्री कॉपीज़ होंगी और इसी तरह से फोर्थ लेटर की फोर कॉपीज़ होंगी और फिफ्थ लेटर की फाइव कॉपीज़ होंगी और इस तरह से जो लास्ट लेटर होगा z उसकी टोटल 26 कॉपीज स्टोर होंगी इस लिस्ट में। इस प्रोग्राम को राइट करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि इंग्लिश लेटर्स के आस्की कोड क्या होते हैं। जैसे कैपिटल ए का आस्की कोड होता है 65 और कैपिटल बी का आस्की कोड होता है 66 और इसी तरह से कैपिटल जेड का आस्की कोड होता है 90 और स्मॉल लेटर्स में स्मॉल ए का आस्की कोड होता है 97 और स्मॉल बी का आस्की कोड होता है 98। इसी तरह से स्मॉल सी का आस्की कोड होगा 99 और इसी तरह से स्मॉल जेड का आस्की कोड होगा 122। इस प्रोग्राम में हम एक फंक्शन का यूज़ करेंगे जिसका नेम है सी एच आर। यह फंक्शन आस्की कोड एक्सेप्ट करता है और इंग्लिश लेटर को रिटर्न करता है। जैसे मैं यहाँ पर राइट करूँ equal to C H R sixty five, तो ए रिटर्न करेगा कैपिटल ए। ओके, तो देखिए प्रोग्राम। इसके लिए मैंने ओपन किया पाइथन आईडीई सेल और फिर मैं यहाँ से न्यू फाइल लेता हूँ। ओके, और इस तरह से न्यू फाइल आ चुकी है और अब मैं इस फाइल को सेव कर लेता हूँ। मैंने प्रेस किया कंट्रोल एस, यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट्स चूज़ करता हूँ और यहाँ पर मैं प्रोग्राम नेम टाइप कर देता हूँ और लास्ट में यूज़ करता हूँ डॉट पी वाई, जो कि पाइथन फाइल का एक्सटेंशन होता है। ओके, और अब मैं क्लिक करता हूँ सेव बटन पर। ओके, इस तरह से फाइल सेव हो चुकी है और अब मैं यहाँ पर कोड राइट करता हूँ। यहाँ पर मैं क्रिएट करता हूँ एक एम्प्टी लिस्ट लेटर्स और फिर मैं राइट करता हूँ for loop for I in range और आई की रेंज होगी 1 से 26 तक, तो यहाँ पर मैं राइट करूँगा वन कॉमा ट्वेंटी सेवन। ओके, फिर मैं यहाँ पर राइट करूँगा लेटर्स और इस लिस्ट में अपेंड करना है। ओके, तो मैं यूज़ करूँगा अपेंड फंक्शन का। ओके, और इसके इनसाइड में पास करूँगा सी एच आर फंक्शन और सी एच आर फंक्शन के इनसाइड में पास करूँगा 64 प्लस आई। ओके, तो 64 प्लस आई मीन्स आई की इनिशियल वैल्यू है 1, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 65। C H R function return करेगा कैपिटल ए, ओके, और फिर मैं राइट करूंगा रिप्लिकेशन ऑपरेटर, फिर मैं राइट करूंगा आई, ओके, इस तरह से कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर है कैपिटल I और सॉरी यहाँ पर है कैपिटल ए और आई की वैल्यू है 1, ओके, तो क्या होगा कि एक कैपिटल ए को केवल एक ही बार रिप्लिकेट करेगा, मीन्स उसकी सिंगल कॉपी ही रह जाएगी और वही कॉपी लेटर्स जो लिस्ट है उसमें अपेंड हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट टाइम के लिए आई की वैल्यू हो जाएगी 2, यहाँ पर हो जाएगा 66, ओके, और ए फंक्शन रिटर्न करेगा कैपिटल बी और यहाँ पर आई की वैल्यू होगी 2 और रिप्लिकेशन ऑपरेटर बी को 2 टाइम्स तक रिप्लिकेट कर देगा, तो यहाँ पर बी बी इस तरह से आ जाएगा और फिर इस लिस्ट में अपेंड हो जाएगा। ओके, और इस तरह से ये लूप टोटल 26 टाइम तक चलेगा और लेटर z तक के लिए ये वर्क करेगा और इस तरह से पूरी लिस्ट रेडी हो जाएगी। और फिर मैं इस लिस्ट को प्रिंट कर लेता हूँ। ओके, प्रिंट लेटर्स, ओके, और अब मैं इसे सेव कर लेता हूँ और फिर मैं प्रेस करता हूँ F5। Okay, तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये लिस्ट यहाँ पर आ चुकी है और इस लिस्ट में देखिए पहले है कैपिटल ए, फिर देखिए यहाँ पर 2 टाइम्स कैपिटल बी है, यहाँ पर देखिए 3 टाइम्स कैपिटल सी है, ओके, और लास्ट में देखिए 26 टाइम तक कैपिटल जेड है। ओके, यदि आप चाहते हैं कि यहाँ पर स्मॉल ए बी सी आए तो इसके लिए यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आपको सिंपली राइट करना है 96, ओके, और फिर मैं इसे सेव कर देता हूँ, फिर से मैं इसे रन कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर देखिए स्मॉल लेटर्स आ चुके हैं। ओके ओके फ्रेंड्स, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस तरह से ये वीडियो कंप्लीट हो चुका है। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.